अस्सलाम वालेकुम students, open your page number 133। Page number 133 में हम लोगों को क्या दी गई हैं, वर्ड प्रॉब्लम्स दी गई हैं। पहली अब हम लोगों को क्या प्रॉब्लम दी गई है, an air bus left Karachi at 18.40 hours and arrival at Peshawar two two one over two hours late. At what time did he arrived at Peshawar? मतलब एक एयर बस है जो जिसने ट्रैवल किया कराची से, स्टार्ट किया उसने 18.40 आवर्स पे, ठीक है। अब वो ट्रैवल करके पेशावर आई है, लेकिन पेशावर आते आते उसको two one over two hour late हो गई। तो अब हम लोगों ने टाइम बताना है कि बस पेशावर तक कब तक पहुंचेगी। सिंपली अब आप लोगों ने क्या करना है, लेफ़्ट उसने कराची से कब किया था, 18.40 आवर्स पे, यानी छः बज के चालीस मिनट पे। लेकिन हम लोगों ने इसमें क्वेश्चन में हमारी रिक्वायरमेंट किया है ट्वेंटी फोर आवर्स में ही हम लोगों ने बताना है, इसीलिए हम लोग अपने जो यहाँ पर शो करेंगे उसको ट्वेंटी फोर आवर्स में ही शो करेंगे। पेशावर वो लेट कितने घंटे पहुँच रही है, टू वन ओवर टू, यानी कि दो और वन ओवर टू का मतलब होता है हाफ। तो अब हम लोग अगर अपने आवर का घंटे का हाफ करें तो हमारे पास एक घंटे में कितने मिनट्स थे, सिक्सटी मिनट्स थे। उसका हाफ करें तो हमारे पास क्या आएगा, थर्टी मिनट्स। तो हम क्या करेंगे, टू, टू, टू हमारे पास आ गया, टू पूरा आवर्स थे और ऊपर हमारे पास कितने थे, थर्टी मिनट्स लेट, यानी कि ढाई घंटे हमारे पास लेट आई है बस। तो अब सिंपली आप लोगों ने क्या करना है, एटीन और जो फोर्टी, यानी एटीन फोर्टी फोर ज़ीरो आपके पास आवर वो और two point three zero hours वो, इनको आपने ऐड कर लेना है। तो हम लोगों को टाइम पता चल जाएगा कि कितने टाइम लेट जो बस है वो पेशावर तक पहुंची है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू भी सिंपली आपके पास क्वेश्चन नंबर वन की तरह है, आप लोगों ने इसको सॉल्व करना है। क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर वो क्या कह रहा है, Tahir is training to swim for the national championship. अब ताहिर जो है वो स्विम करने की ट्रेनिंग देता है चैम्पियनशिप की। फॉर सेवन डेज उसने एक पूरा टेबल बनाया हुआ है कि वो उ-, इस डेट को जब टेन डे को उसने जब बिगनिंग की थी स्विमिंग तो उसने की थी थ्री थर्टी पर। अब जब उसने फिनिश की स्विमिंग तो फाइव पर, यानी पूरे पाँच बजे उसने फिनिश कर दी। तो टाइम स्पेंड स्विमिंग में उसने कितना टाइम स्पेंड किया, वन आवर थर्टी मिनट्स। इसका मतलब है कि हम लोगों ने फाइव जो फिनिश हमारी स्विमिंग थी उसको हम लोगों ने बिगनिंग स्विमिंग के टाइम से लेस कर देना है। सिंपली आप लोगों ने फिनिश स्विमिंग के अंदर जितना भी टाइम आ रहा है उसको आप लोगों ने ऊपर लिखना है और बिगनिंग स्विमिंग वाले टाइम को आपने नीचे लिखना है और इनको सिंपली माइनस कर देना है।
इन सबको आप लोगों ने यहाँ पर माइनस करके आंसर राइट करने हैं। नेक्स्ट हमारे पास क्या है question, Sahir took one hour twenty two minutes to do his English homework, forty five minutes to do his maths homework and ten minutes to do his Urdu. How long did take to complete all his homework. अब उन लोगों ने साहिर के टाइम बताया हुआ है कि वो इतने मिनट्स में अपना टाइम जो होमवर्क है वो कंप्लीट करता है। तो अब हम लोगों ने टोटल टाइम बताना है कि कौन सा ऐसा किस कितने मिनट्स के बाद जो है वो अपना जो काम है वो कंप्लीट कर लेता। सिंपली अब हम लोगों ने क्या राइट करना है, इंग्लिश होमवर्क वो करता है one hour twenty two minutes में, मैथ्स का होमवर्क फोर्टी फाइव मिनट्स में, उर्दू का होमवर्क टेन मिनट्स में। टोटल टाइम हम लोगों ने बताना है तो हम लोग मिनट्स वाले कॉलम में हम लोगों ने मिनट्स राइट किए, आवर वाले कॉलम में हम लोगों ने आवर राइट किए। अब हम लोगों ने क्या करना है, इनको आप लोगों ने सिंपली ऐड करना है तो यहाँ पर आंसर राइट करना है। उसके बाद यहाँ पर जो कैरी आएगा वो आप लोगों ने देनी है। ये ज़ीरो ज़ीरो इसलिए लिखे हैं ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो। वन आवर के ऊपर अगर कैरी आती है वो भी आप लोगों ने ऐड कर कर यहाँ पर आंसर राइट कर देना है। इसी तरह से आप लोगों ने अपने इन सब क्वेश्चंस को कॉपी के ऊपर सॉल्व कर लेना है।